बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, हमने यूनिट नंबर वन आईक्यू यानी इंटेलिजेंस वो डिस्कस करना स्टार्ट किया था और वो क्या था? IQ series, numerical, alphabetical and alpha numeric. और उसमें भी जो टॉपिक नंबर वन है वो हम डिस्कस कर रहे थे, that is numerical and alphabetical series. और फर्दर हम न्यूमेरिकल सीरीज़ या नंबर सीरीज़ को डिस्कस कर रहे थे और इसमें हमने तीन मॉडल्स को डिस्कस कर लिया था, एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन। तो आए आज फोर्थ मॉडल जिसको डिवीजन कहते हैं वो डिस्कस करते हैं। बेसिकली ये जितने भी मॉडल्स हम डिस्कस कर रहे हैं these are the operators. Question number four है आपकी बुक का, five, two point five, one point two five and zero point six two five और आगे क्वेश्चन मार्क है। यानी हमने ये मिसिंग टर्म बतानी है, तो देखते साथ ही मुझे ये अंदाज़ा हो रहा है कि फाइव डिवाइडेड बाय टू हुआ है तो टू पॉइंट फाइव मिला है, two point five divided by two हुआ है तो वन पॉइंट टू फाइव मिला है, वन पॉइंट टू फाइव फर्दर डिवाइड हुआ है टू से तो आंसर ज़ीरो पॉइंट सिक्स टू फाइव आया है। स्टूडेंट्स, अगर आपको मुश्किल होती है डेसिमल्स की डिवीजन करना तो आप इसको इस तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। 1.25 डिवाइडेड बाय 2 करना था, मैं डेसिमल साइन को रिमूव करता हूं और उसको कंपनसेट कर देता हूं बाय डिवाइडिंग इट विद 100। अब इस 100 को अभी डिवाइड नहीं करते, हम क्या करते हैं 125 डिवाइडेड बाय 2 करते हैं। 2 6 12 2 2 4 हो जाएगा, 1 रिमाइंडर होगा, पॉइंट लगाया 0 तो 2 5 सा 10 हो जाएगा, तो 62.5 आया। अब इस 100 को कंपनसेट करते हैं, यानी ये दो डिजिट्स जो हैं ये डेसिमल उठ के दो डिजिट्स लेफ्ट साइड पे मूव कर जाएगा, तो आंसर वुड बी 0.625। क्लियर हो गया? यानी कि अब इसको फर्दर 2 पे डिवाइड करना है, तो इसको भी क्या करेंगे, डेसिमल को रिमूव करेंगे और कंपनसेट कर देंगे 1 2 3, जहां से डेसिमल रिमूव होता है वहां पे 1 आता है और कितने डिजिट्स हैं आगे 3, उतने जीरोस लगा देते हैं। अब ये 625 डिवाइडेड बाय 2 है, तो 2 3 6 2 1 2 2 2 4, रिमाइंडर 1 आया, पॉइंट लगाया, 0 2 5 ज़ा 10। अब फर्दर ये 1000 से डिवाइड जब होगा तो 3 डिजिट्स लेफ्ट साइड पे डेसिमल मूव कर जाएगा और आपका आंसर क्या बन जाएगा, 0.3125। क्लियर हो गया स्टूडेंट्स? तो इसका मतलब है कि ये जो हमारी लॉजिक थी डिवाइडेड बाय 2 वाली बिल्कुल ठीक थी। Question number 41 of your book, minus six nine minus twenty seven by two, eighty one by four, minus two forty three by eight और आगे क्वेश्चन मार्क है, यानी मिसिंग नंबर बताना है हमने। तो यहाँ पे ओवरऑल अगर मैं सीक्वेंस को देखूं तो मुझे एक बात तो क्लियर नजर आ रही है कि ये माइनस है, फिर आगे प्लस, फिर माइनस है और ये प्लस, फिर माइनस है, तो आगे मिसिंग टर्म क्या होनी चाहिए, वो प्लस में होनी चाहिए। स्टूडेंट्स, ये क्वेश्चन नंबर 41 है आपकी बुक का, साथ ही में करेक्शन भी कर लें, यहाँ पे 234 बाई 8 नहीं है बल्कि 243 बाई 8 है, तो एक छोटी सी करेक्शन है, ये कर लीजिएगा।
तो coming back to the question, हमें एक बात क्लियर हो गई कि ये, अ, जो माइनस प्लस माइनस प्लस हैं ये ऑल्टरनेट होने चाहिए। सिमिलरली यहाँ पे अगर मैं देखूं तो माइनस सिक्स को किससे मल्टीप्लाई करूं कि मेरे पास रिजल्ट आए नाइन, या मैं डिवाइड भी कर सकता हूं कि किससे डिवाइड करूं, लेकिन पहले मैं मल्टीप्लाइंग फैक्टर चेक कर लेता हूं। तो माइनस सिक्स यहाँ पे एक्स आ जाएगा, माइनस उस तरफ मूव कर जाएगा, माइनस और ये सिक्स हो जाएगा, three three are nine, three two are six, तो माइनस थ्री बाय टू वो मल्टीप्लाइंग फैक्टर होगा कि माइनस सिक्स के सा-, अ, के, अ, साथ अगर आप minus three by two multiply कर देते हैं तो आपके पास नाइन रिजल्ट आता है। चेक कर लें, minus six multiply by minus three by two, तो ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, टू वन टू थ्री, तो आपके पास रिजल्ट क्या आया, नाइन आ जाएगा। क्लियर हो गया स्टूडेंट्स। और अगर मैं ये कहूं कि मुझे डिवाइड किससे करना है तो डिवाइड भी देख लें कि माइनस सिक्स को डिवाइड होना चाहिए था, फिर इसी का रेसिप्रोकल ले लें, that is minus two by three से डिवाइड होना चाहिए था। तो माइनस सिक्स जब डिवाइड होगा किससे, माइनस टू बाय थ्री से, तो ये माइनस माइनस से कैंसिल हो जाएगा, सिक्स थ्री एटीन हो जाएगा, एटीन बाय टू हो जाएगा और रिजल्ट क्या आएगा, देन अगेन नाइन। तो अगर आपने डिवाइड करना है तो डिवाइड किससे करेंगे, माइनस टू बाय थ्री से। मल्टीप्लाई करना है तो मल्टीप्लाई किससे करेंगे, माइनस थ्री बाय टू से। तो हम मल्टीप्लाइंग के फैक्टर के साथ ही चलते हैं क्योंकि उससे हमें आसानी हो रही है। तो माइनस सिक्स और फिर आगे नाइन आ गया, नाइन को फर्दर आगे किससे मल्टीप्लाई होना चाहिए था, माइनस थ्री बाय टू, तो nine into three minus twenty seven हो जाएगा माइनस के साथ और डिवाइड बाय टू आ जाएगा। Further minus twenty seven by two जब इससे मल्टीप्लाई होगा तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, twenty seven into three eighty one और टू टू फोर हो जाएगा। फिर फर्दर एटी वन इंटू थ्री करेंगे तो टू फोर्टी थ्री हो जाएगा माइनस के साथ और फोर टू एट हो जाएगा। इसका मतलब है minus two forty three over eight has to be multiplied with minus three by two. Clear हो गया। और ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा अल्टीमेटली और टू फोर्टी थ्री, अ, ये डिवाइड नहीं हो सकता सेंस, तो टू फोर्टी थ्री को हम मल्टीप्लाई करवा देते हैं थ्री से, three three nine four three twelve one carry three two six और ये सेवन ट्वेंटी नाइन हो जाएगा। तो यहाँ पे आपके पास सेवन ट्वेंटी नाइन पॉजिटिव में होना चाहिए और डिवाइडेड बाय सिक्सटीन होना चाहिए, बिकॉज लॉजिक ये कह रही है कि वो एक फैक्टर जो मल्टीप्लाई होता जा रहा है और नेक्स्ट टर्म मिलती जा रही है, तो वो लॉजिक बिल्कुल ठीक है और उसके अंदर माइनस प्लस माइनस प्लस भी हमारा, अ, लॉजिक के हिसाब से ठीक आ रहा है। तो right answer would become seven twenty nine by sixteen and we have calculated the right answer. Example देखें, अ, टू फोर्टी क्वेश्चन मार्क वन ट्वेंटी फोर्टी टेन टू। अब, अ, यहाँ पे आपके पास क्वेश्चन मार्क है सेकंड के ऊपर और आगे, अ, सीरीज थोड़ी सी, अ, उसने बताई हुई है और, अ, सीरीज आप अगर देखें तो ये श्रिंक हो रही है, ना कि एक्सपैंड हो रही है। तो हम क्या करते हैं कि इसको, अ, लास्ट से चेक करना स्टार्ट करते हैं कि अगर मैं ये देखूं कि 2 मल्टीप्लाई बाय 5 हुआ और 10 मल्टीप्लाई बाय 4 हुआ और 40 मल्टीप्लाई बाय 3 हुआ और 120 मल्टीप्लाई बाय, अब ये क्या था 5 4 3, तो दिस हैज टू बी 2। और यहां पे अगर मैं चेक करूं तो क्या आंसर आ जाना चाहिए, 120 मल्टीप्लाई बाय 2 दैट बिकम्स 240 आना चाहिए आंसर। और 240 जो होगा उसको किससे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, 1 से, तो मेरे पास राइट आंसर क्या बन जाएगा, 240 बन जाएगा। अब अगर आप इसको थोड़ा सा ब-, अ, यहां से भी देखें from left hand side to right hand side, तो तब भी बनता है 240 divided by 1 gives you 240, 240 divided by 2 gives you 120, 120 divided by 2, uh, divide by 3 gives you, uh, 40, 40 divided by 4 gives you 10, 10 divided by 5 gives you 2। तो आप इसको दोनों तरी-, तरीकों से देख सकते हैं, हमारी लॉजिक दोनों पर ही काम कर रही है। आया हम उसको मल्टीप्लाई के लिहाज से देखें, आया हम उसको, अ, डिवीजन के लिहाज से देखें, तो राइट आंसर वुड बिकम 240 और वही हमने कैलकुलेट भी किया। मूव करते हैं आगे, डिवीजन के कुछ क्वेश्चंस अब हम रिलेट करेंगे कि जिसके अंदर डिवीजन, एडिशन, सब्ट्रैक्शन ये साथ में डिफरेंट ऑपरेटर्स भी आ रहे होंगे। Question number 50 of your book, 156, 76, 36, 16। तो अगर 156 है और आगे फिर 76 है, इतना ह्यूज गैप आ गया है, तो इसका मतलब यह है कि 156 has to be divided by some number. 156 का सबसे पहले हाफ चेक कर लेते हैं, 2 7 14 हो जाएगा और, अ, 2 8 16 हो जाएगा। आंसर क्या आया, 78। और फिर इसके अंदर से कितना सब्ट्रैक्ट हो, माइनस टू सब्ट्रैक्ट हो, तो रिजल्ट क्या आएगा, नेक्स्ट नंबर दैट इज 76। तो वही हो रहा है, यानी कि this number has to divide by 2 और फिर आगे माइनस टू होगा तो फिर ये आएगा। अब नेक्स्ट आगे के लिए भी चेक कर लेते हैं कि 76 डिवाइडेड बाय 2 हो और फिर माइनस टू हो, क्या 36 बनता है, चेक करते हैं। 76 डिवाइडेड बाय 2 तो 2 3 6 2 8 16 38 माइनस 2 करेंगे तो 36 बनेगा। क्या 36 बन रहा है? यस, इट मींस कि हमारी लॉजिक ठीक है। तो ये डिवाइडेड बाय 2 होगा और माइनस टू भी करेंगे। फिर 36 डिवाइडेड बाय 2 आपके पास क्या आ जाएगा, 18, और 18 माइनस टू करेंगे तो 16 ही आएगा। 16 डिवाइडेड बाय 2 करेंगे 8 आएगा, 8 माइनस टू करेंगे तो आपके पास राइट आंसर इस क्वेश्चन मार्क की जगह क्या होना चाहिए, 6 होना चाहिए। और उस लिहाज से हमारा राइट आंसर क्या बनता है, 6 बनता है, और वही हमने कैलकुलेट भी किया। क्वेश्चन नंबर 59 देखते हैं स्टूडेंट्स।
अब मैंने आपको कुछ एडिशन, मल्टीप्लिकेशन और सब्ट्रैक्शन में कुछ ऐसे क्वेश्चंस भी करवाए थे कि जिसके अंदर uh, उसी सीक्वेंस के uh, कोई भी दो नंबर्स आप मल्टीप्लाई या डिवाइड करते हैं तो नेक्स्ट नंबर आता है, या ऐड और सब्ट्रैक्ट करते हैं तो नेक्स्ट नंबर आता है। तो यहाँ पे देखें कि ये आपके पास एक स्पेसिफिक ऐसा सीक्वेंस है कि जिसके अंदर 3.5 और 4 है और फिर 7 है और फिर 14 है और फिर 49 है। तो अगर 3.5 और 4 को आपस में मल्टीप्लाई किया जाए तो रिजल्ट देखते हैं क्या आएगा। 3.5 क्योंकि थ्री एंड हाफ था, मल्टीप्लाई बाय 4 करते हैं और डिवाइडेड बाय, अभी सिर्फ मल्टीप्लाई करते हैं क्या बनता है ये, डेसिमल रिमूव करेंगे और यहाँ पे 10 आ जाएगा, तो सेवन फाइव सेवन हो जाएगा और फाइव टू हो जाएगा, सेवन फोर ट्वेंटी एट हो जाएगा और twenty eight by two gives you fourteen, और 14 का भी फर्दर हाफ करेंगे तो आपके पास क्या आ जाएगा, वो नेक्स्ट नंबर आ जाएगा। इसका मतलब है लॉजिक ये कह रही है कि 3.5 मल्टीप्लाई बाय 4 यानी पहले दो नंबर्स को मल्टीप्लाई करें और एट द सेम टाइम 2 पे डिवाइड भी करें, तो तब आपके पास क्या आएगा, 7 आएगा। क्या फोर, सेवन और 4 के ऊपर ये अप्लाई हो रहा है? चेक करते हैं। 4 into seven divided by two, seven four twenty eight, yes ये हो रहा है अप्लाई, 14 आ रहा है। 14 इंटू सेवन करें आप तो 14 into seven divided by two करें, टू वन टू सेवन ज़ा फोर्टीन, तो सेवन सेवन फोर्टी नाइन नेक्स्ट टर्म ही बन रही है। और फिर इसका मतलब ये है कि हमारा आंसर क्या होगा, 49 इंटू फोर्टीन होगा। तो 49 into fourteen, nine four thirty six, three would be carry, four four sixteen और ये 19 हो जाएगा, multiply nine one four one six eighteen, one carry, four five six, six eighty six आपके पास आ गया है। और एट द सेम टाइम हमने क्या करना है, इसको 2 पे डिवाइड भी करना है बिकॉज लॉजिक ये कह रही है। तो 2 पे जब हम डिवाइड करेंगे तो ये आपके पास क्या आंसर आ जाएगा, 343 राइट आंसर बन जाएगा। तो आई होप सो स्टूडेंट्स कि ये आपको डिफरेंट वैरायटीज़ के क्वेश्चंस आपको डिफरेंट एक्सपोजर दे रहे हैं कि जब कभी भी कोई भी क्वेश्चन आए आपके सामने तो आपने उसको किस तरीके से डील करना है। If one of the operator is not working तो फिर आपने दूसरा ऑपरेटर पे जाना है, फिर दूसरा ऑपरेटर भी काम नहीं कर रहा, फिर आपने मिक्स ऑपरेटर्स यूज करने हैं। क्लियर हो गया स्टूडेंट्स? मूव करते हैं अपने फिफ्थ मॉडल की तरफ, that is related to squares and cubes, which is also interesting. Question number 38 है आपकी बुक का। अब स्क्वायर्स और क्यूब्स के लिए सबसे पहले तो ये बात पता होनी चाहिए कि 1 से लेके एटलीस्ट 15 तक आपको हर एक नंबर का स्क्वायर भी पता होना चाहिए और हर एक नंबर का क्यूब भी पता होना चाहिए। ये याद कर लें, एंट्री टेस्ट के लिए बेहतर होता है, कैलकुलेशन में आपका टाइम बच जाता है। अब यहाँ पे देखें कि फर्स्ट टेन के तो ऑलमोस्ट सभी को याद होते हैं, तो क्वेश्चन नंबर 38 में देखें 63, 37, 15 और 5 है। अब 63 को आप लिख सकते हैं एट स्क्वायर और वो क्या होता है 64, तो इसका मतलब है उसमें से एक माइनस हुआ। यहां पे अगर आप देखें तो इसको आप लिख सकते हैं six square minus, uh, sorry, uh, plus one हुआ। और फिर यहां पे अगर हम देखें तो देन अगेन ये माइनस वन हुआ, प्लस वन हुआ, तो अब फोर स्क्वायर क्या होना चाहिए, माइनस वन होना चाहिए। ये आप देखें तो माइनस वन आ गया, तो टू स्क्वायर प्लस वन होना चाहिए। और लास्ट इसका अगर हम देखें तो हमारा लॉजिक क्या कहती है कि अगर ये आपके पास एट सिक्स फोर टू है तो ये आपके पास कौन से चल रहे हैं, इवन नंबर्स चल रहे हैं, इवन नंबर्स हैं एट सिक्स फोर टू, तो आगे आपके पास कौन सा नंबर होना चाहिए, जीरो होना चाहिए, because zero is also an even number. तो जीरो स्क्वायर हो जाएगा और यहाँ पे प्लस वन हुआ है तो यहाँ पे माइनस वन होना चाहिए था, तो result would be minus one, और वही हमने लॉजिक के तहत भी वही फाइंड आउट किया। तो कुछ स्क्वायर्स के भी क्वेश्चन होते हैं, सिमिलरली आगे भी क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 33 है। अब 33 में देखें 0 3 8 15 और आगे क्वेश्चन मार्क है। हम स्क्वायर्स और क्यूब्स को डिस्कस कर रहे हैं। कुछ क्वेश्चंस आपके पास फिर ऐसे भी होते हैं कि स्क्वायर्स और क्यूब्स के अंदर भी क्या है, डिफरेंट ऑपरेटर साथ में मर्ज हो रहे होते हैं, एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन का। जैसे कि इसको देखें जीरो को, अब यहाँ पे जीरो है, वन का स्क्वायर माइनस वन करूं अगर मेरे पास तो क्या आता है, जीरो आता है। फिर थ्री को अगर मैं देखूं तो टू का स्क्वायर माइनस वन करूं तो मेरे पास क्या आता है, थ्री आता है। फिर एट को अगर यहां पे आपके पास कॉमा है तो एट को अगर हम देखें तो थ्री का स्क्वायर माइनस वन करें तो एट आता है, फोर का स्क्वायर माइनस वन करें तो फिफ्टीन आता है। तो अब ये जो डिफरेंट ऑपरेटर्स हैं उनका भी सहारा लेना है हमने, विच इज वन का square minus one gives you zero. अब जरूरी नहीं है कि हमारे पास हम प्रीवियस टर्म में कुछ मल्टीप्लाई, ऐड और सब्ट्रैक्ट करें तो तभी आप नेक्स्ट टर्म पे मूव करें। आप सीक्वेंस इस तरह भी बना सकते हैं, वन स्क्वायर माइनस वन जीरो आएगा। थ्री को देखें तो थ्री किस तरह, टू स्क्वायर माइनस वन यानी फोर माइनस वन थ्री। एट को अगर हम देखें तो ये आपके पास थ्री का square which is nine minus one करेंगे तो एट आएगा। फिफ्टीन को देखें तो फोर का स्क्वायर माइनस वन करेंगे तो फिफ्टीन बनेगा। तो इस लॉजिक के तहत आपके पास क्वेश्चन मार्क की जगह क्या आना चाहिए स्टूडेंट्स, यहां पे आपके पास, अ, वन टू थ्री फोर इसी तरह चल रहे हैं, सो दिस बिकम्स फाइव का स्क्वायर और माइनस वन करेंगे तो five square twenty five minus one gives you the right answer as twenty four. Clear हो गया स्टूडेंट्स? मूव करते हैं। मूव करने से पहले प्रैक्टिस क्वेश्चन है आपकी बुक के 25 एंड 46, प्लीज मार्क कर लें अपनी बुक के ऊपर और साथ ही उसकी प्रैक्टिस भी कर लें, क्योंकि जब आप इन क्वेश्चंस को एज पर डिफरेंट मॉडल्स, अ, करते जाएंगे तो आपको ज्यादा एक्सपोजर मिलेगा।
क्लियर हो गया। एग्जाम्पल एक और देखते हैं, zero six twenty four sixty one twenty and two ten, और फिर लास्ट में मिसिंग टर्म पूछी हुई है उसने। देन अगेन हम यहाँ पे कोई रिलेशन फाइंड आउट करने जा रहे हैं, तो जीरो को अगर मैं देखूं तो ये मेरे पास वन का स्क्वायर या क्यूब कर लें, माइनस वन कर लें तो ज़ीरो आएगा। फिर उसके बाद यहाँ पे अगर हम देखें तो टू का क्यूब माइनस टू करेंगे, थ्री का क्यूब माइनस थ्री करेंगे, फोर का cube that is sixty four minus four करेंगे, फाइव का cube that is one twenty five minus five करेंगे, सिक्स का cube that is two sixteen minus six करेंगे और फिर लास्ट में आपके पास नंबर आ जाएगा। तो यहां पे इसका मतलब है कि क्यूब का ऑपरेटर लग रहा है which is one cube minus one, तो जीरो आएगा। फिर सिक्स के लिए टू का क्यूब माइनस टू किया, फिर यहां पे अब माइनस वन माइनस टू अब इंक्रीज होते जा रहे हैं माइनस में, तो यहां पे आपके पास थ्री का cube which is twenty seven minus क्या कर गया हमने थ्री किया, और फिर इसी तरीके से ये ट्वेंटी फोर बन जाएगा, ट्वेंटी सेवन माइनस थ्री। फिर इसके लिए हमने देखा तो वो हमारे पास फोर का क्यूब माइनस फोर किया, इसके लिए फाइव का क्यूब माइनस फाइव, इसके लिए सिक्स का क्यूब माइनस सिक्स, और इसके लिए क्या करेंगे स्टूडेंट्स फिर सेवन का क्यूब माइनस सेवन करेंगे। सेवन का क्यूब थ्री फोर्टी थ्री होता है, माइनस कर दें उसमें से सेवन, तो सेवन उसमें से माइनस करेंगे, रिजल्ट वुड बी थ्री थर्टी सिक्स, तो राइट आंसर वुड बी थ्री थर्टी सिक्स। स्टूडेंट्स आपकी बुक के अंदर इसके ऑप्शंस नहीं दिए गए, तो वो आपको हम ये सिखाना चाह रहे हैं कि आपने राइट पैटर्न और लॉजिक किस तरह अप्लाई करनी है। बट इन एंट्री टेस्ट आपको ऑप्शंस गिवन होंगे, तो कुछ आपको ऑप्शन से भी आइडिया मिलेगा कि आपने राइट आंसर क्या निकालना है या किस तरफ लेकर जाना है। क्लियर हो गया। मूविंग ऑन, स्क्वायर्स और क्यूब्स के कुछ मजीद क्वेश्चन देखते हैं। One four twenty seven sixteen question mark thirty six three forty three. अब अगर मैं देखूं तो ये सारे ही मेरे पास क्या हैं, स्क्वायर्स हैं या फिर क्यूब्स हैं। वन हमारे पास क्या है, वन का क्यूब वन ही होता है, ये बेसिकली टू का स्क्वायर है, ये बेसिकली थ्री का क्यूब है, ये बेसिकली फोर का स्क्वायर है, ये बेसिकली सिक्स का स्क्वायर है और ये मेरे पास सेवन का क्यूब है। तो ये टू स्क्वायर स्क्वायर चल रहा है, क्यूब चल रहा है, स्क्वायर, और फिर यहाँ पे आपके पास कोई भी जो टर्म आएगी उसका क्यूब होना चाहिए, फिर स्क्वायर फिर क्यूब, तो इसका मतलब है ये वन का क्यूब है। तो three two three two three two three ये पावर्स चल रही हैं, क्योंकि आपके पास वन थ्री और यहाँ पे सेवन, यानी ये ऑड नंबर्स हैं, वन थ्री और यहाँ पे क्या होना चाहिए फिर? फाइव होना चाहिए और फिर ये सेवन है। तो ऑड नंबर्स का क्या चल रहा है? क्यूब चल रहा है और इवन नंबर्स का अगर आप गौर करें, इवन नंबर्स का स्क्वायर, टू का स्क्वायर तो फिर फोर आता है, फिर उसके बाद फोर का स्क्वायर इवन है वो सिक्सटीन, सिक्स आपके पास इवन है उसका स्क्वायर करेंगे तो थर्टी सिक्स बनेगा। तो बेसिकली क्या सीक्वेंस बन रहा है कि ऑड नंबर्स का क्यूब है तो फिर आपके पास, अ, वो एक सीक्वेंस बना रहा है और इवन नंबर्स का स्क्वायर है तो एक सीक्वेंस बन रहा है। तो यहां से हमने क्रैक कर लिया कि ये हमारे पास फाइव का क्यूब होना चाहिए which comes out to be one twenty five. तो उस लिहाज से हमारा राइट आंसर क्या होना चाहिए? सॉल्यूशन देख लें। Clearly the given series consist of cubes of odd numbers and squares of even numbers. Cubes आपके पास ऑड नंबर्स के हैं और स्क्वायर्स आपके पास इवन नंबर्स के हैं, तो right answer would become one twenty five. Moving on, एक और एग्जांपल देख लेते हैं। Four, eight, twenty eight, eighty, two forty four और आगे क्वेश्चन मार्क है। अब यहां पे हमारे पास स्क्वायर्स और क्यूब्स की ही बात कर रहे हैं हम, तो, आ, इस, इस तरीके के क्वेश्चंस का भी अगर आप देखें तो ऑप्शंस दिए हुए हैं, तो ऑप्शन से भी आप अंदाजा लगा सकते हैं। सॉल्यूशन क्या बता रहा है? The terms of the given series are three raise to power one plus one, three raise to power two minus one, three raise to power three plus one, three raise to power four minus one, three raise to power five plus one and so far and so on. तो कुछ आपने इस वैरायटी के भी क्वेश्चंस देखने हैं कि जिसके अंदर पावर्स और क्यूब्स के साथ-साथ एडिशन और सब्ट्रैक्शन का भी, अ, ऑपरेटर अप्लाई हो रहा है। जिस तरीके से वो बता रहा है कि फोर के लिए three raise to power one और क्या किया, प्लस वन किया, फिर इसके लिए three raise to power two minus one किया, इसके लिए three raise to power three और माइन, अ, प्लस वन किया, फर्दर आगे एटी के लिए three raise to power four minus one, फिर three raise to power five, uh, plus one किया, क्योंकि टू फोर्टी थ्री होता है, प्लस वन करेंगे टू फोर्टी फोर आ जाएगा। तो इसका मतलब ये है कि यहाँ पे आपके पास राइट आंसर है और वो क्या होगा, यहाँ पे one two three four five और वो three raise to power six था, यहाँ पे आपके पास plus one minus one plus one और यहाँ पे माइनस वन होना चाहिए। क्लियर हो गया स्टूडेंट्स? और three raise to power six अगर आप कैलकुलेट करना चाहते हैं तो three raise to power four क्या होता है, एटी वन होता है, और फिर three raise to power five two forty three होता है, और टू फोर्टी थ्री इंटू थ्री कर दें आप, three three nine, four three twelve, one carry, two three six और ये सेवन ट्वेंटी नाइन, और हमने क्या करना है, माइनस वन करना है, तो right answer would become as per the logic that is seven twenty eight.
क्लियर हो गया स्टूडेंट्स? मूव करते हैं आगे एक और मॉडल की तरफ, that is related to prime numbers. बहुत ही इंटरेस्टिंग है और प्राइम नंबर्स का भी आपको पता होना चाहिए कि वो कौन से हैं, that is, um, divisible by, uh, itself या फिर वन पे डिवाइड होते हैं, यानी कि दो उनके डिस्टिंक्ट फैक्टर्स होते हैं, एक वो इटसेल्फ खुद होते हैं और दूसरा वन होता है। तो वो आपके पास 2, 3, 5, 7 and so far so on, ये आपके पास प्राइम नंबर्स होते हैं, वन प्राइम नंबर नहीं होता। तो 10, 21, 34, 70 और 93। अगर 10 है तो 10 में कितना ऐड हुआ, 11 ऐड हुआ तो 21 बना। फिर 21 में आगे फर्दर कितना ऐड हुआ, प्लस 13 करेंगे तो 34 बनेगा। 70 और 93 का भी चेक कर लेते हैं, कितना ऐड करूं मैं 70 के अंदर, 23 ऐड करूंगा। क्लियर हो गया। अब यहां पे अगर आप नोटिस करें तो ये 11 है, ये 13 है और नेक्स्ट प्राइम नंबर क्या होना चाहिए, वो आपके पास प्लस 17 बनता है। और फिर इसके अंदर क्या ऐड होना चाहिए, प्लस 19 होना चाहिए। और 19 के बाद फिर और, अ, प्राइम नंबर कब आता है, 23 आता है, तो वो यहाँ पे 23 ही आ रहा था। तो अगर उस लिहाज से देखें तो 34 प्लस 17 करूंगा तो मेरे पास राइट आंसर आ जाना चाहिए। 7 और 4 11, 1 कैरी 3 1 और ये 51 हो जाएगा। तो इसका मतलब है कि question mark would be equal to 51। और मैं चेक भी कर लेता हूं कि 51 में 19 ऐड करूं तो 70 बनता है, यस बनता है। तो इट मींस कि मेरी logic as per the prime number model वो बिल्कुल ठीक थी। तो right answer would become 51। Clear हो गया स्टूडेंट्स। अब हम मजीद आगे चलते हैं, नंबर सीरीज को ही डिस्कस करेंगे स्टूडेंट्स। अब ये हमने तकरीबन, अ, एडिशन, मल्टीप्लिकेशन, सब्ट्रैक्शन, डिवीजन, अ, और स्क्वायर्स और क्यूब्स और फर्दर लास्ट प्राइम नंबर्स और इनसे जम्बल्ड फॉर्म में जो ऑपरेटर्स आ रहे थे वो तमाम हमने डिस्कस किए। तो ये तकरीबन छः मॉडल, छः सात आठ मॉडल्स हमने डिस्कस कर लिए हैं। अब एक और टाइप के क्वेश्चन को हम डिस्कस करते हैं। मैंने आपको लेक्चर के स्टार्ट में बताया था कि ये हम केस नंबर 1 डिस्कस कर रहे हैं जिसमें हम मिसिंग टर्म बता रहे हैं। स्टूडेंट्स, नंबर सीरीज में ही हमने केस नंबर 2 अब डिस्कस करने जा रहे हैं, find the wrong, finding the wrong term in the given series. एक तो हमारे पास सीरीज थी जिसके अंदर हम मिसिंग टर्म बताते थे और अब हम बताने जा रहे हैं रॉन्ग टर्म, बिकॉज अगर आपको वो तमाम ऑपरेटर्स, तमाम मॉडल्स क्लियर हैं तो आपको रॉन्ग टर्म बताने में भी कोई मसला नहीं होगा। इलस्ट्रेटिव एग्जाम्पल से स्टार्ट करते हैं। आपकी बुक में ऐसा कोई क्वेश्चन मौजूद नहीं है, मैं एग्जाम्पल से ही समझा देता हूं। Finding the wrong number in the series 7, 28, 63, 124, 215, 342 and 511। ये आपके पास एक सीक्वेंस दिया हुआ है। अब ये सीक्वेंस को देखते साथ ही स्टूडेंट्स मेरे जहन में ये आया कि जब डिफरेंट, अ, नंबर्स आप देखते जाएंगे तो आपके जहन में क्यूब्स और, अम, स्क्वायर्स चलने लग जाएंगे। जैसे कि सेवन को अगर आप देखें तो टू का क्यूब माइनस वन करें, फिर ट्वेंटी एट को आप देखें तो टू थ्री का क्यूब प्लस वन करते हैं तो ट्वेंटी एट आता है। फिर इसी तरीके से सिक्सटी थ्री को देखें, four cube minus one, five cube minus one, ये six cube minus one, seven cube minus one और एट का क्यूब और माइनस वन किया तो आपके पास फाइव डबल वन बना। तो अब इसमें से हमने क्या बताना है, रॉन्ग नंबर बताना है in the series seven twenty eight, one twenty four, two fifteen. तो सेवन में आपको बता रहा हूं कि क्या है, टू का क्यूब माइनस वन है। ट्वेंटी एट क्या है आपके पास, थ्री का क्यूब और वो प्लस वन हो जाएगा। अब ये माइनस वन है, प्लस वन हो गया। अब ये देखते हैं सिक्सटी थ्री कैसे आ रहा है। सिक्सटी थ्री आपके पास आ रहा है फोर का क्यूब माइनस वन करके। वन ट्वेंटी फाइव कैसे आ रहा है, फाइव का क्यूब माइनस वन करके। टू फिफ्टीन कैसे आ रहा है, सिक्स का क्यूब माइनस वन करके, और three forty two seven cube minus one करके, और five eleven eight cube minus one करके। क्लियर हो गया। तो ये तमाम ही माइनस में चल रहे थे, सिर्फ एक ही क्या है वो प्लस में चल रहा था। तो इसका मतलब है यहां पे आंसर हमारा क्या होना चाहिए था, थ्री का क्यूब माइनस वन होना चाहिए था, which is twenty seven minus one gives you twenty six. तो यहां पे ट्वेंटी सिक्स होना चाहिए था। तो वो आपसे ये नहीं पूछ रहा कि मुझे यहां पे राइट आंसर बताओ कि क्या होना चाहिए था, कि राइट नंबर क्या होना चाहिए था। वो सिर्फ आपसे रॉन्ग नंबर पूछ रहा था, यानी कि वो जो मिसफिट नंबर है उस सीक्वेंस का वो पूछ रहा है। तो वो हमें एज पर आर लॉजिक कौन सा लग रहा है, ट्वेंटी एट लग रहा है, और वही क्या है, राइट आंसर भी है एज पर द सीक्वेंस और logic. Clearly the correct sequence is two cube minus one, three cube minus one, up to so on eight cube minus one. ये एक करेक्ट सीक्वेंस था। तो उस लिहाज से हमारा राइट आंसर क्या बन जाएगा, बीटा ट्वेंटी एट। क्लियर हो गया स्टूडेंट्स। कुछ और मजीद एग्जांपल्स डिस्कस करते हैं। Finding the wrong number in the series. Then again हमने रॉन्ग नंबर बताना है, तो यहाँ पे आपके पास two raise to power one plus one हुआ, टू रेज टू पावर थ्री, फिर टू रेज टू पावर फोर, और फिर आगे इसी तरह चलता गया। जी स्टूडेंट्स, ये हमारे पास सीक्वेंस दिया हुआ है और ऑप्शंस आपके सामने मौजूद हैं। तो अगर हम देखें तो थ्री में कितना ऐड हो रहा है, प्लस फाइव ऐड हो रहा है। एट में फिर कितना ऐड हो रहा है कि फिफ्टीन आए, प्लस सेवन हो रहा है। फिफ्टीन में कितना ऐड हुआ, प्लस नाइन ऐड हुआ। फिर उसके बाद ट्वेंटी फोर में कितना ऐड हुआ, फाइव सेवन नाइन, इलेवन ऐड होना चाहिए था बेसिकली, क्योंकि एज पर द सीक्वेंस ये ऑड नंबर का सीक्वेंस बन रहा है, फाइव सेवन नाइन और इलेवन होना चाहिए था। बट यहाँ पे हुआ क्या, यहाँ पे टेन ऐड हुआ तो थर्टी फोर बन गया। अब मजीद आगे हम देखते हैं कि एटी फोर और सिक्सटी थ्री, अभी इन दोनों का फाइंड ना करें, फोर्टी एट और सिक्सटी थ्री, सिक्सटी थ्री में से फोर्टी एट माइनस कर देते हैं आप, तो आपके पास, अ, 12 और ये प्लस क्या आता है, 15 आता है। तो इसका मतलब है इससे बैकवर्ड क्या होना चाहिए था कि यहाँ पे जो कोई भी नंबर है उसमें प्लस 13 होगा तो 48 आएगा। तो वो ऐसा नंबर यहाँ पे कौन सा होना चाहिए था। क्लियरली हमें यहाँ से सीक्वेंस और लॉजिक के तहत ये पता चल गया है कि plus five plus seven plus nine और यहाँ पे प्लस इलेवन होना चाहिए था। तो 24 में जब 11 ऐड करूंगा तो मेरे पास यहाँ पे 35 बनना चाहिए था और 35 में फर्दर फिर मैं 13 ऐड करूंगा तो वो 48 देगा। क्लियर हो गया स्टूडेंट्स। तो इस लिहाज से हमारा जो रॉन्ग नंबर है, जो रॉन्ग टर्म है, वो कौन सी है, जो मिसफिट हो रही है वो 34 है। क्लियर हो गया। The difference between consecutive terms of the given series are respectively 5, 7, 9, 11, 13 and 15. तो उस लिहाज से हमारे पास 11 ऐड होना चाहिए था जो डिफरेंस आपके पास आ रहा था, ताकि नेक्स्ट टर्म आ जाए। तो राइट आंसर वुड बिकम 34 और इस सीक्वेंस की जो मिसफिट टर्म है दैट इज 34। एग्जाम्पल नंबर 3 देखें, identify the wrong number in the series 69, 55, 26, 13, 5। अब इसके अंदर भी हमने क्या बतानी है, रॉन्ग टर्म बतानी है। तो स्टूडेंट्स कुछ क्वेश्चन आपके पास ऐसे होते हैं कि जिसके अंदर वो जो डिजिट्स हैं उनको ही आपस में मल्टीप्लाई करना पड़ जाता है। जैसे कि यहां पे देखें कि 6 और 9 आपस में मल्टीप्लाई होंगे तो क्या आएगा, 54 आएगा, और उसमें 1 ऐड करेंगे यानी इन दोनों को मल्टीप्लाई किया और प्लस 1 किया तो क्या बन रहा है, 55। 6 9 54 प्लस 1 तो 55। अब देखें 55 5 5 25 प्लस 1 करेंगे तो 26 बनेगा, 6 2 12 प्लस 1 करेंगे तो 13 बनेगा, 3 1 और 3 इंटू इनको मल्टीप्लाई करेंगे यानी ये मल्टीप्लाई ही हो रहे हैं और उसमें सिर्फ एक एक ऐड भी हो रहा है। तो 3 इंटू 1 3 और प्लस 1 करेंगे तो क्या होना चाहिए था, इसकी जगह 4 होना चाहिए था। तो रॉन्ग टर्म कौन सी हुई, ये वाली हुई, और यही क्या होगा, राइट आंसर होगा, ना कि 4। क्लियर हो गया स्टूडेंट्स। तो हमारे ऑप्शंस क्या हैं, 5 13 26 और 55। तो राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा, as per the logic clearly in the given series each term is one more than the product of the digits, each term is one more than the product of the terms of the digits of the preceding term, जो uh, preceding थी। दस six into nine plus one equal to fifty five, five into five plus one twenty six, two into six plus one that is 13। तो इस लिहाज से हमारी लॉजिक बिल्कुल ठीक है। So as per this missing term कौन सी हो जाएगी, अल्फा 5 हो जाएगी। तो स्टूडेंट्स यहां तक हमारा जितनी भी नंबर सीरीज थी वो यहीं तक थी, जिसके अंदर हमने डिफरेंट मॉडल्स को डिस्कस किया और केस 1 और केस 2 को डिस्कस किया। आई होप कि आपकी कुछ, अम, एक्सपोज, एक्सपोजर मिला होगा आपको डिफरेंट क्वेश्चन से, उनकी डिफरेंट वैरायटीज से। अब आपने उनको प्रैक्टिस करते जाना है और अपनी बुक में भी जो क्वेश्चंस हैं उनको प्रैक्टिस करना है, ताकि आपको जब कभी भी IQ से रिलेटेड क्वेश्चंस आएँ तो कोई मसला ना हो।